नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है indiandiscovery 92 में। और आज हम जिस फार्म के ऊपर आए हैं भाई, इस फार्म की वीडियो आज से हमने लगभग दो ढाई साल पहले भी भाई बनाई थी। और आपको ये जो घोड़ा इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं, ये घोड़ा भी आपको उस वीडियो में हमने दिखाया था। तो भाई दो ढाई साल के अंदर घोड़े ने कितनी तरक्की करी, घोड़े का कितना क्या नाम बना, वो सारी चीज़ हम आज हमारे साथ में भाई साहब मौजूद हैं, तो इन भाई साहब से आज हम जानने वाले हैं। तो भाई साहब नमस्ते, कैसे हो?
बढ़िया प्रदीप भाई, आप बताओ कैसे हो? ठीक ठाक?
बढ़िया, मज़े में।
हाँ बढ़िया। आपका पहले तो वेलकम करते हैं अपने फार्म पर आप पे।
बिल्कुल भाई साहब, धन्यवाद भाई साहब।
हाँ
बाकी तो मेरे को लगता है तो पंजाब में ठंड वंड थोड़ी कम हो गई होगी, है ना?
हाँ, अभी तो बहुत ज़्यादा मौसम की चेंज आ गई है।
हम्म,
आज तो इतनी अच्छी धूप निकली आपके सामने ही है, गर्मी है।
बिल्कुल। और मेरे को लगता है घोड़ों के लिए धूप बहुत ज़रूरी है ना?
हाँ, आज जब घोड़ा निकाला है तभी आपको पता ही चलता था गर्मी कितनी आती थी शूट करते वक्त भी।
बिल्कुल बिल्कुल। भाई मेरे को लगता है यार पंजाब में ठंड भी बहुत पड़ी है, तो मेरे को लगता है गर्मी भी थोड़ी बहुत पड़नी चाहिए।
हाँ भाई, ठंड ने तो जो ना मतलब पिछली बार के आज तक मैंने मेरी सूरत में जो है रिकॉर्ड तोड़ देते होंगे, इतनी ज़्यादा सर्दी पड़ी है।
हम्म, ठंड में।
मेरे हिसाब से दो दो के आसपास डिग्री से टेम्परेचर मुड़ा है।
पर यार सर्दी में घोड़ों का भी मेरे को लगता है रख रखाव बहुत मुश्किल हो जाता होगा करना है।
हाँ भाई, बहुत ज़्यादा रख रखाव। हम तो ऐसे हैं ना, हम तो इनके नीचे पराली रखते हैं ज़्यादातर।
हम्म,
सर्दियों में रेता नहीं डालते हैं, हम पराली देते हैं इनको।
तो उससे कोई दिक्कत नहीं आती होगी।
हाँ, दिक्कत नहीं आती। एक दिन छोड़ के इनकी चेंज कर देते हैं, उसके साथ सफाई भी हो जाती है और नहीं डाल देती हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल। तो भाई मैं चाहूँगा सबसे पहले एक बार अपना पूरा नाम, फार्म का नाम और अपने जो फार्म की जो लोकेशन है उसके बारे में बताएं।
हाँ हाँ, मेरा नाम बॉबी है।
हम्म
तो जो हमारा फार्म है Ghawaddi गांव में है, ये लुधियाने से 18 किलोमीटर की दूरी पर है।
लुधियाना से 18 किलोमीटर।
हाँ, ये अपन को लुधियाना डिस्ट्रिक्ट ही पड़ता है, लुधियाने से नज़दीक है, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं।
बिल्कुल।
हाँ, मेन रोड ही आता है।
और फार्म का क्या नाम रख रखा है?
फार्म का नाम है Ghawaddi Stud Farm।
कबद, यानी अपने गांव के पिंड के नाम पे रख दिया है।
हाँ हाँ, गांव पे नाम पे रखने का ये मतलब था कि हमारे गांव का भी ना होए, ठीक है।
हम्म
अगर देखो ओनर को तो सभी जानने लग जाते हैं, ठीक है, लेकिन हमारा ऐसा था भी हमारे गांव को भी जाने,
बिल्कुल। गांव को भी एक नई पहचान मिले।
हाँ, नई पहचान मिले, ठीक है। उसकी वजह से हमने गांव के नाम पर इसका फार्म का नाम रखा है। तो हमने इसके नाम पर ही घोड़े अपने जो बोनी बाई की है सोसाइटी, उसमें ही रजिस्टर करा दिया अपना फार्म।
अच्छा, रजिस्टर भी करा दिया।
हाँ, रजिस्टर करा दिया था, डीएनए पहले करवा दिया था, ठीक है।
हम्म
तो फिर हमने पिछले साल ही इसको गर्मियों में इसको रजिस्टर करा दिया था फार्म।
तो भाई कितने अभी टोटल घोड़ा घोड़ी फार्म पर?
अभी हमारे पास लगभग छः सात छः जानवर हैं।
छः जानवर हैं।
हाँ, छः के आसपास है
तो भाई अगर हम बात करें जो लोगों को हम आपका सबसे जो मेन घोड़ा है वो दिखाने वाले हैं, क्या नाम है इस घोड़े का?
जी। इसका नाम जंगवीर है।
जंगवीर।
हाँ,
और जंगवीर का बाप कौन है?
इसका बाप है काला कांटा।
काला कांटा।
हाँ, जिसका सभी को मालूम है, उसके बारे किसी को बोलने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है।
बिल्कुल।
उसकी लाइनेज की भी बोलने की ज़रूरत नहीं है। और इसकी जो माँ है, माँ है हुस्न रूप।
हुस्न रूप।
हाँ, माँ इसकी है बठिंडे में बलवंत बाई के पास है।
तो माँ किसके पास में है अभी इसकी? हम्म हम्म। तो अभी भी है माँ?
हाँ वो तो हाँ अभी है,
कि क्या उम्र की हो गई होगी माँ?
वो उम्र में तो काफ़ी बड़ी घोड़ी हो गई है अभी।
हम्म
हाँ जो मुझे लगता है, लेकिन अभी वो पीछे से उसकी एक बच्ची आई थी जतिन बाई के पास, जीनत, इसकी बहन, उस
हम्म बिल्कुल। यानी कि इसकी जो माँ है।
हाँ उस हाँ माँ की बच्ची थी जीनत, ते उसकी बच्ची ने काफ़ी शो जीते हैं, वो जतिन बाई के पास है।
हाँ हाँ। बिल्कुल। हाँ हाँ।
हाँ ते और भी उसके कई बच्चे आए हैं, मतलब बहुत अच्छे बच्चे दिए हैं घोड़ी ने उसने।
यानी माँ ने जो भी प्रोड्यूस करा अच्छा करा।
हाँ अच्छा किया। पहले तो वो एक किसी किसान के पास थी, वो इसका इसका बर्थ भी अपने हरियाणा में हुआ हुआ है, जो हाँ नहीं इसका जंगवीर का, हाँ जंगवीर का, जे जो अपने काला बाई काला फरमाना नहीं है, हाँ उनके गांव में थी जे घोड़ी, हाँ हुस्न रूप, ते वहाँ पर ही इसका बर्थ हुआ था जंगवीर का।
हाँ हाँ। माँ का। अच्छा जंगवीर का। हाँ हाँ। अच्छा उनके गांव में। हम्म हम्म। तो अगर बात करें जैसे इसकी घोड़े की उम्र की तो उम्र में कितना हो गया?
उम्र में अभी ये छः छः साल के आसपास हो गया भाई।
छः साल के आसपास।
हाँ हाइट में भाई ये देखो साढ़े बासठ के आसपास आराम से है, तिरसठ से, हाँ तिरसठ से थोड़ा सा कम है।
और हाइट में कितना चला गया? साढ़े बासठ। तो पैंसठ बोल देते ना।
नहीं <laughs> देखो वो हमारा ना,
क्योंकि मेरे को लगता है कि आपने देखो अभी रियल हाइट बोल दी।
हाँ
अब रियल हाइट बोलोगे तो लोग कहेंगे घोड़ा छोटा है।
छोटा है,
अभी अब साढ़े बासठ के घोड़े को साढ़े चौंसठ बोल देते लोग मान लेते। क्योंकि आजकल क्या है, मेरे को ऐसा लगने लग गया है कि कोई आदमी अगर सच बोलता है ना तो लोग उसको पागल समझने लग गए।
देखो नहीं सही बात है।
अब आपने रियल हाइट बता दी, बहुत सारे लोग कहेंगे अरे बॉबी भाई पागल हो गया तुम, रियल हाइट बताने की क्या जरूरत आ गई तुम्हारे को।
हाँ इससे ही बोलते हैं कि यार ये छोटा घोड़ा है बच्चे नहीं देगा, ऐसे है, इसके ऐसे भी बोलते हैं यार।
हम्म
इसकी मुझे एक दिन कॉल आई, मैं आपको बात बताता हूँ, तो मुझे बोलता है इसकी फ़ीस कितनी है, मैं क्या भी इतनी फ़ीस है, हैं?
हम्म हम्म
मुझे बोलता है भाई हीट तो है, इसकी हाइट तो इतनी कम है, उसके हिसाब से इसकी फ़ीस कम करो।
हाँ हाँ। अच्छा तो क्या अब हाइट के हिसाब से फीस रखी जाए क्या बोले?
ले, भी हाइट अभी वही तो बात है कि लोगों में दिमाग में एक ही बात बैठ गई है, हाइट।
बाकी कुछ नहीं दिखता है कि।
कुछ नहीं दिखता है, क्वालिटी नहीं दिखती इनको, ठीक है, रिजल्ट नहीं दिखता इनको, सिर्फ हाइट दिखती है।
तो भाई वैसे क्या कवरिंग फीस रख रखी है घोड़े की?
इसकी इकवंजा हज़ार फीस रखी हुई है।
इक्यावन हज़ार रुपये।
हाँ क्या बने
और भाई अगर जैसे हम बात करें इस घोड़े के रिजल्ट की, तो हमने पहले भी जब वीडियो बनाया था आज से दो साल पहले, तब भी हमने इसके रिजल्ट के बारे में बताया था।
जी जी जी
तो अब मेरे को ये बताओ कि छोटे हाइट के घोड़े ने रिजल्ट में क्या कमाल करा है,
भाई छोटे हाइट में घोड़े ने बहुत बड़े बच्चे पैदा कर दिए।
क्या करा है, यानी कि कुछ नाम बताना चाहो, क्या क्वालिटी आ रही है बच्चों में उसके बारे में।
अभी सब में सबसे पहला बच्चा तो इसका एक ही है, ठीक है, वो उसके बारे में वैसे बताने की ज़रूरत नहीं, अपने इंडिया के सबसे बड़े फार्म पर है वो घोड़ा, ठीक है।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
उसका नाम ब्रह्मदेव है, जो गैरी बाई के पास है।
जो गैरी भाई के पास में। हम्म हम्म।
वो सिक्सटी सिक्सटी एट के आसपास चला गया आराम से।
सिक्सटी एट चला गया ना?
हाँ, अभी दो दांत है।
क्योंकि जब मैंने उसकी वीडियो बनाई थी, जब मेरे हिसाब से छियासठ, साढ़े छियासठ ऐसा कुछ था।
हाँ हाँ, अभी वो दो दांत है, अभी दो दांत में है।
हाँ हाँ। दो दांत में। हम्म
उस घोड़े में आप देखना घोड़े और भी बहुत है।
हम्म
एक बात मैं जो आपको मेन बात बताता हूँ, घोड़े बड़े बड़े हैं, सत्तर सत्तर इंच के भी लोगों के खड़े हैं, ठीक है, चलो अच्छे वो भी हैं, लेकिन उसमें आप कभी भी किस देखना जो उस घोड़े में क्वालिटी है ना, वो दूसरों घोड़ों में नहीं है।
हम्म हम्म बिल्कुल।
उन्हों में हाइट होएगी, लेकिन उसमें जो बॉडी स्ट्रक्चर है, ठीक है, उसमें लेंथ है, उसकी नेक प्रोफाइल है, उसका फेस प्रोफाइल है, और नीचे से उसका सूंड, उसका पुट्ठा, आप बताएंगे भी एक सभी घोड़ों को देखना जो बोलते हैं कि ये 68 है या 60 है, ठीक है, या फिर 70 का है, उनको देखना और कंपेयर करना भी इसमें क्या बेस्ट है, ठीक है।
हम्म बिल्कुल। यानी कि अगर घोड़ा हाइट में छोटा है तो उससे कोई फर्क नहीं, बच्चे हाइट अपने से भी ज़्यादा दे रहा है यानी कि है।
अभी कई बोल देंगे भी एक घोड़े की एक घोड़ा ही हुआ है और तो नहीं है, इसके बच्चे और भी तैयार हो रहे हैं।
हम्म। और कौन से?
अभी एक बच्चा और अभी जल्दी ही निकलेगा बाहर, वो भी, ठीक है, वो अभी मिल्क टीथ ही है, वो 64 के आसपास हो गया है।
हम्म हम्म अच्छा, मिल्क तीथ में ही।
हाँ,
बिल्कुल।
लेकिन इसके जो मार्किंग है देता है, बच्चों में क्वालिटी देता है, ठीक है, वो बड़े बड़े घोड़े भी नहीं देते हैं अभी।
तो भाई क्या मार्किंग में अधिकतर क्या देता है यानी कि?
मार्किंग में ज़्यादातर ये मत्थे पे ब्लेज देता है, माथे पे पट्टा देता है।
माथे पे पट्टा। और पैर वगैरह कैसे?
पैर वगैरह ये पांच कल्याण बच्चे भी दिए इसने काली घोड़ी पे, ठीक है, और मत्थे फूल की घोड़ियों पे भी पट्टा दिया है।
हम्म
इसके चारे पैर भी बच्चों के वाइट आते हैं, किसी के दो आते हैं। अपने घर पे है उसके तीन, तीन पैर वाइट है बच्चे के, ते और माथे पे पट्टा है
हम्म तो लोगों को भाई जो हम ये बच्चा स्क्रीन पे दिखा रहे हैं अभी, तो ये अपने घर का ही बच्चा है ना?
जी। हाँ, ये घर का बच्चा है, इसका नाम फरियाद है।
फरियाद।
हाँ, फरियाद।
और फरियाद की उम्र क्या हो गई है?
अभी ये चार महीने का हो गया भाई।
चार महीने का।
हाँ हाँ, अपने घर का ही है।
तो अपने घर का ही है।
इसकी बहन आ, मतलब रियल सिस्टर थी माँ और बाप के तरफ से, वो गैरी बाई ले गए थे।
हम्म हम्म। अच्छा, गैरी भाई के पास में है।
हाँ, उसके दो पैर पिछले थे, ठीक है, वाइट, और माथे पे ब्लेज था।
हम्म हम्म।
बहुत अच्छी बच्ची थी वो भी, वो गैरी बाई ले गए थे।
तो भाई बच्चे के बारे में क्या कहना चाहोगे, जो बच्चा भी हमारे सामने जंगवीर का ये खड़ा हुआ है, उछल कूद कर रहा है?
हाँ, वो बच्चे के बारे में तो भाई देखो,
क्योंकि मेरे को लगता है कि घर पे देखो और बाहर निकालने पे देखो, मेरे को लगता है कि बिल्कुल सूरत और मूरत दोनों बदल जाती है, चाहे से वो घोड़ा हो या बच्चा हो।
हाँ ये बात तो भाई है, अभी घर पे बच्चा और कुछ दिखाता है और बाहर घोड़ा कोई भी है बाहर निकलने से अपना रूप दिखाता है असली तो।
हम्म बिल्कुल।
ते लेकिन ये अभी बच्चा भी तैयार कर रहे हैं, तो अभी देखो भी ये क्या करता है आगे। वैसे तो आपने वीडियो पे लो सभी ने देख ही लेना है, इसके बारे में बोलने की अभी ज़रूरत नहीं है, ठीक है।
बिल्कुल।
जो इसके बारे में बताना था वो आपने बता दिया, ठीक है।
हम्म हम्म।
तो इसकी माँ है वो अलीशान घोड़े की है, हाँ उसका नाम रानी है, हाँ इसके साथ में खड़ी है, वो होगी घोड़ी बारह तेरह साल के आसपास होगी होगी हाँ।
आलीशान घोड़े की है। रानी जो इसके साथ में खड़ी हुई है ना? बिल्कुल।
तो वो हमने गैरी बाई से ली थी, हाँ वो
अच्छा गहरी भाई से। तो भाई गो, गो बच्चे ये बच्चा सेल के हिसाब से है कि नहीं है?
नहीं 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 सेल के हिसाब से नहीं, बाकी चलो ऐसे होता है भी बंदे की मूड पे डिपेंड होता है, हाँ कब देंगे, लेकिन इसको अभी तो तैयार कर रहे हैं, हाँ रखेंगे क्योंकि ऐसे अपने घोड़े का बच्चा है, ठीक है।
सेल के हिसाब से नहीं है? कब दे दे वो? यानी रखोगे अभी? तो भाई जैसे अभी पिछले सीज़न में कितनी घोड़ियाँ मैट करवाई और इस सीज़न में कितनी घोड़ियाँ मैट करा चुके हो?
भाई अभी तो इसको अभी स्टार्ट किया है, हाँ अभी स्टार्ट किया, अभी ओपन किया आपकी वीडियो से ही पहले, ठीक है।
अभी स्टार्ट ही किया है। हाँ हाँ।
अभी सर्दी में बंद कर दिया था ये, हाँ सर्दी में बंद कर दिया था, अपने दोस्तों की घोड़ी पे छोड़ते थे, अभी कवरिंग चालू है।
अच्छा सर्दी में बंद कर दिया होगा। तो अभी कवरिंग चालू है ना? बिल्कुल। बाकी घोड़े को अभी जैसे शो वगैरह हो रहे हैं उनमें लगाने का इरादा नहीं है कि अभी घोड़ा तो अच्छा तैयार कर रखा आपने?
नहीं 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 शो में भाई मालूम ही है आपको क्या होता है आजकल,
मेरे को क्या पूरी पब्लिक को मालूम है जब तो लग, जब भी तो लोग लगाते ही है।
हाँ ठीक है, जिसका पैसा अब उसका घोड़ा,
हाँ ये बात तो ठीक है भाई।
ठीक है ना।
मेरे को लगे डिस्प्ले में ले जाओ वही ठीक है।
हाँ सबसे बढ़िया अभी आप देख ही रहेंगे अभी डिस्प्ले में घोड़े बढ़ रहे हैं, ठीक है ना।
हम्म हम्म।
अब
वो क्या यार घोड़े वाले बोले तो ठीक है मैं बोल देता हूँ तो क्या कंट्रोवर्सी में आ जाता हूँ इसलिए मैं कुछ बोलता नहीं आजकल।
हाँ नहीं हम भी चलो बोलेंगे ऐसे बोलेंगे तो हमसे भी लगने लग जाते हैं लोग।
तो वो पूरी दुनिया से लगते है यार।
हाँ मेरे फादर साहब पहले उन्होंने इंटरव्यू दी थी पहली वीडियो में, आपको मालूम है, तो वो बोल देते हैं सामने से, इसलिए वो अभी मुझे, हाँ फौजी आदमी है, हाँ जो बोलना है वो किसी से डरते नहीं झुकते नहीं है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। <laughs> वो फौजी आदमी है ना यार साफ़ बोलो सुथरा बोलो। हाँ हाँ।
उन्होंने जो बोलना है, ये घोड़े में जो कमी है, जो अच्छा है वो किसी का ही है, उसको हम अच्छा बोलेंगे, जो सामने है सभी को पता चल जाता है।
हाँ हाँ।
लेकिन अगर उसकी वैसे ही पुल बांधी जाए, उसको बोली जाए ये तो ऐसे है वो वैसे है, उसका क्या मालूम।
हम्म। उसका भी पर वो तो मेरे को लगता है कि अंधकार में रहेगा ज़िंदगी भर।
हाँ अभी मुझे मैं मेले पे जाता हूँ, मैं मेरे फादर साहब मेले पे किसी शो में जाते नहीं है, ठीक है ना।
हाँ हाँ। बिल्कुल।
मुझे सभी पूछते हैं भी वो क्यों नहीं आते हैं, ठीक है, वो इसलिए नहीं आते यार, एक ही तो प्रोपोगंडा चल रहा है घोड़ों का, अपने घर पे घोड़ों हैं, उन्होंने ही वैसे चलो शौक था उन उनकी वजह से ही हमें हमें आगे लगा है, ठीक है।
हम्म हम्म। हम्म।
फादर साहब आर्मी से,
और रंग में मेरे को लगता है कि सारी रंगों में एक ही घोड़ा जीतने का तो फिर दो दूसरा ले जाके करना भी क्या एक ही सिर्फ़ उसी घोड़े को ले जाओ विनर बना दो उसी को जो देना है वो दे दा के छुट्टी खत्म करो।
हाँ एक ही रिंग
बाकी का तो मेरे को लगता है कि वो मेले का बजट बढ़ाने जाते हैं।
भाई हमारे पंजाब में बस जब एक घोड़े के पीछे पड़ते हैं ना, उसको ख़त्म कर देते हैं, फिर बोलते हैं वो घोड़ी नहीं लगाता, वो घोड़ी क्या लगाएगा यार, ठीक है ना, वो घोड़ी क्या ले आएगा यार,
एक हाँ, एक घोड़े के पीछे पड़ गए तो फिर मान के चलो कि उसी के पीछे है।
हाँ उसके पीछे ही है।
उसको छोड़ते नहीं,
और कोई एक घोड़ा सौ में जीतने लग गया तो फिर वही जीतेगा सबों में।
सभी में वो ही जीतेगा। फिर बोलेंगे यार वो तो घोड़ी नहीं लगाता, वो ऐसे है, वो फलाना है, यार ये कोई बात है।
हम्म।
उसको छोड़ते तो है नहीं, पांच पांच बार छोड़ना घोड़े को, ये कोई अक्लमंदी कोई बात तो है नहीं,
हाँ। <laughs> बात तो मुद्दे की कह दी आपने। पर भाई मेरे को लगता है कि ऐसे टाइम पे हर किसी घोड़े वाले को, हर किसी घोड़ा पालक को मौका मिलना चाहिए, जिससे हर किसी का घोड़ा चले और लोगों के पास में अलग अलग घोड़े के रिजल्ट भी आ सके।
ठीक है ना भाई। हाँ, आजकल ऐसे हुआ है, लोगों को सिर्फ पैसा कमाने का हुआ हुआ है। जो मेन मुद्दे की बात है, इनको जानवर से प्यार नहीं है।
हम्म। घोड़ों की तरक्की के बारे में तो मेरे लगे कोई नहीं सोचता,
हाँ, नहीं सोच रहा, ठीक है। चलो कोई कुछ आदमी ऐसे भी है जिनको घोड़ों से बहुत ज़्यादा लगाव है, उनके बारे में सोचते हैं, ठीक है।
पर भाई वो कितने, मेरे को लगता है तीस परसेंट लोग होंगे जो बेचारे बेचारे जो दिल से मोहब्बत करने वाले लोग हैं।
तीस परसेंट से भी कम है। हाँ, लेकिन ये तो अपना पैसा कमाने पे लगे हुए हैं, हमारे घोड़े हमारे घोड़े, जहाँ भी जीतेंगे वहाँ भी जीते, ठीक है।
हमारे घोड़े अच्छे और दूसरे के खराब।
हाँ, उसका तो टट्टू है।
<laughs>
अपने घोड़ों पे भी वैसे हुआ है। अभी जब उसने बच्चे पैदा करके सामने रखे, फिर चुप हुए हैं, फिर बंद हुए हैं।
हाँ। तो आदमी थोड़ा बोलना बंद हो गया होगा।
इसको बोल तो
चलो मेरे को लग ठीक है ना, एक आप जवाब दो, एक घोड़े ने जवाब दे दिया, वो ज़्यादा बेहतर है।
हाँ, हमको क्यों नहीं, हम यार हमारा यही तो है। हमें मुझे ना, मैं डिस्प्ले करने गया था घोड़ा अभी, तो वहाँ पर मुझे काफ़ी आदमी ने बोला कि घोड़ा तैयार है, शो में लगा लो, रिंग में लगाओ।
हम्म।
क्यों लगाऊं भाई, ज़रूरत ही नहीं।
रिंग में रिंग में लगाने के बाद में सबों को पता ही है कि भाई मान के चलो अभी घोड़ा आ गया तो जो घोड़े की वैल्यू है वो भी मिट्टी में मिल जानी।
हाँ हाँ, अभी घोड़े को यार घोड़ी पड़ती है, रिजल्ट अपने सामने है, क्या ज़रूरत है हमें घोड़ा
हम्म। और मेरे को लगता है कि जो घोड़े आज के टाइम में अच्छे रिजल्ट दे रहे हैं ना, वो कोई सा भी रिंग में नहीं लगा कभी।
नहीं लगाना चाहिए। अच्छा भाई, रिंग तो पहली होनी बहुत ज़्यादा लग
तो फिर रिंग में लगाने की क्या ज़रूरत है? और घोड़ा मालिक के लिए खुद के लिए हीरो ना होना चाहिए, बाकी का तो क्या है यार।
हाँ ठीक, ये आपकी एकदम सही बात है भाई।
क्योंकि लोग तो पता है कितना भी तगड़ा घोड़ा हो, कमी तो निकालने वाले बैठे ही है।
हाँ, बाकी ऐसे भाई, पांचों उंगली एक, एक जैसी नहीं होती, सभी को परमात्मा अलग अलग चीज़ देता है, ठीक है ना, आदमी को भी जानवर को भी।
यार इंसान ही देख लो ना यार, अभी जैसे इंसान है तो हर इंसान के अंदर अलग अलग क्वालिटी है, तो ऐसे हर घोड़े के अंदर भी अलग अलग क्वालिटी है।
हाँ, क्वालिटी है,
कोई घोड़ा अच्छे रिजल्ट दे रहा है, कोई उससे थोड़े से डाउन दे रहा है, कोई उससे ज़्यादा दे रहा है, बस यही तो फ़र्क है।
यही फ़र्क है।
पैदा तो मेरे को लगता है घोड़े वाले बोलते हैं कि भाई घोड़े हमने पैदा करे, भाई पैदा तुमने क्या करे, वो तो ऊपर वाला अपने हिसाब से पैदा कर रहा है, तुम्हारी तो सिर्फ मेहनत है।
हाँ, मेहनत है। हम तो सिर्फ इसको यार एक देख सकते हैं भी ये घोड़ी में ये कमी है, उस घोड़े में ये चीज़ है, उसका रिजल्ट ऐसे आता है, वो घोड़ी उससे मीटिंग करवा सकते हैं।
हाँ।
लेकिन अपने लोग ये नहीं सोचते हैं, बस यही सोचते हैं उसके कल को बच्चे बिकते हैं यार, उससे लगवाओ, ठीक है ना, घोड़ी ठहरे ना ठहरे वो अलग बात है।
हम्म। माल अंदर होना चाहिए।
हाँ हाँ सही बात है।
<laughs> चलो बॉबी भाई बहुत बढ़िया।
हाँ
बाकी भाई इस वीडियो के जाने के बाद में वैसे भी घोड़े की पहले भी कवरिंग पहले से ही चालू है, पर अभी कुछ टाइम पहले भाई ने घोड़ा रोक दिया था और अभी भाई जैसे हाँ हाँ।
हाँ, ऐसे है भाई। पहले मैं एक बात और बता दूं, अभी ये अपना जो घोड़ा है, ये रिजल्ट इसने अपने दम पर दिखाया, आपको सभी को प्रूव करके दिखाया कि मेरा रिजल्ट कैसा है, ठीक है ना।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
लेकिन इन्हों जो अच्छे फार्म वाले हैं उनका है, उनको भाई अच्छी घोड़ी पड़ती है, ठीक है। हमें इस घोड़े को मेरे हिसाब से
सर यार माने चलो उस घोड़े को हज़ार घोड़ी पड़ती है, हज़ार घोड़ी आपके घोड़े को पड़ेगी तो मेरे लगता है सौ रिजल्ट तो ये भी अच्छे दे देगा।
हाँ, नहीं दे देगा, लेकिन इससे इसको पड़ी भाई साठ इंच की घोड़ी है, ठीक है, साठ और इकसठ की, ठीक है।
हाँ। हाँ। तब भी बेचारे ने प्रूव करके दिखाया अपने आप को।
लेकिन पहले बच्चे, ठीक है, अभी जो ब्रह्मदेव है उसकी माँ इकसठ की थी भाई, कितना बड़ा घोड़ा है, ठीक है।
हाँ। हाँ हाँ।
और इतनी आपको घोड़ियाँ दिखाऊं मैं, अभी इसके बच्चे साल के आसपास हुए हैं, ठीक है, आने वाले समय में रिंग में बच्चे आने लग जाएंगे इसके भी, ठीक है।
हम्म बिल्कुल।
तो आपको पता चल जाएगा भी साठ इंच की घोड़ियों पर इसने कैसा रिजल्ट दिया है, ठीक है। अभी जो पिछले सीजन में घोड़ियाँ हुई हैं वो ही हुई हैं, मतलब मेरे हिसाब से तिरसठ के और चौंसठ के आसपास, ठीक है, जहाँ पर एक दो घोड़ियाँ हुई हैं जो छियासठ छियासठ सिक्सटी सिक्स के ऊपर थी या सिक्सटी सेवन के आसपास थी, ठीक है।
हम्म हम्म
लेकिन उससे पहले इकसठ के ऊपर कोई घोड़ी नहीं लगी, सिर्फ अपनी एक मोरनी घोड़ी है जो अपने घर की, वही सिक्सटी थ्री के आसपास है।
पर तब भी अपने आप को प्रूव किया ही है घोड़े ने, है ना?
लेकिन भाई इसने मार्किंग में भी जो आजकल हमारे पंजाब के लोगों में दिमाग में फंसा हुआ हाइट वाला कीड़ा, वो भी इसने निकाला है।
हम्म हम्म बिल्कुल।
हाँ
भाई तो किसी भी भाई को अगर अपनी घोड़ी मैट करानी हो तो भाई आपको मैं इस वीडियो में रिजल्ट भी ऐड कर दूंगा, तो आप रिजल्ट भी देख सकते हैं।
हम्म,
बाकी भाई इस घोड़े को अभी इतनी बताने की ज़रूरत नहीं, इस घोड़े ने भाई अच्छे अच्छे रिजल्ट भी दिए, तो आप मार्केट में इसके रिजल्ट भी देख सकते हैं।
देख सकते हैं।
बस किसी भी भाई को अपनी घोड़ी मैट करानी हो तो भाई लुधियाना वाले एरिया में ये घोड़ा है। इस घोड़े की जो फीस है इक्यावन हज़ार रुपये। भाई के कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन पे चल रहे होंगे, तो आप भाई लोग अपनी घोड़ी मैट करा सकते हैं। बाकी दोस्तों आपको दूसरे वीडियो के अंदर भाई के पास में दो घोड़ियाँ भी हैं, दोनों के साथ में बच्चे भी हैं, तो वो वीडियो हम आपको भाई दूसरे पार्ट के अंदर दिखाएंगे। ओके, thank you Bobby भाई, मेरे को लगता है बहुत सच बोल दिया आपने, आप देख लेना आप, ठीक है।
ओके, धन्यवाद। हाँ, सच बोला महंगा ना पड़ जाए प्रदीप भाई, इतनी बात बता दूं।
पर मेरे को ऐसा लगता है कि देखो आपके साथ में घोड़ा है, कुछ महंगा नहीं पड़ना, सच सच है।
हाँ नहीं सही बात है, सच जो सच है वो तो पता ही है।
देखो यार आपने कोई गलत या किसी के बारे में गलत तो नहीं होता, जो हकीकत थी वो बोल दी।
नहीं नहीं नहीं, हमने जो लेकिन आज जो चल रहा है ना, हमने वो रियलिटी बोली है, ठीक है।
हम्म कोई रियलिटी कोई भी तो होना चाहिए बोलने वाला।
हाँ
सभी अगर नहीं, सभी बोलेंगे कि सेफ जोन में रहना, फिर हो गया अपने काम।
हम्म,
अभी जैसे किसान आंदोलन चल रहा है, हर कोई किसान ये सोच ले नहीं नहीं भाई मैं क्या को जाऊँ, मेरे को गोली लग जाएगी, ये लग जाएगी, तो फिर तो किसान आंदोलन में जाएगा कौन भाई,
जी हाँ नहीं सही, जो हाँ वो भी अपनी मांगों की जा, लिए जा रहे हैं।
है ना? तो मैं वही कह रहा हूँ ना, तो वो मांगों के लिए जा रहे तो भाई किसी को तो थोड़ा बहुत आवाज़ उठानी पड़ेगी तभी बदलाव होगा।
हाँ उठाना पड़ेगा भाई, पड़ेगा।
पर लोगों को पता भी तो चलना चाहिए कि भाई ये लोगों के दिमाग में भी ऐसा चल रहा है तो हमारे को थोड़ा सा बदलाव करना ज़रूरी है भाई।
नहीं सही बात है भाई।
चलो ओके, thank you भाई।
चलो ओके, थैंक यू प्रदीप भाई।